NCP नेता nawabmalik ने ChandrakantPatil के बयान पर पलटवार कर दिया है। तो बड़ी खबर आपको यहाँ पर ये बता दें, एनसीपी के नेता है nawabmalik, जिन्होंने ChandrakantPatil के बयान पर पलटवार किया है और कहा है कि बीजेपी खुद को राज्य में बड़ी पार्टी होने का दावा करती है तो राज्यपाल के पास जाकर मना क्यों नहीं कर दिया।
हमारे 105 विधायक हैं, 119 का संख्या बल हमारे पास है, हमारी सरकार बनेगी। तो राज्यपाल महोदय के पास जाके क्यों कह रहे थे कि हम नहीं बना पाएंगे? भारतीय जनता पार्टी के अपने विधायक नहीं है। सत्ता के लोभ में लोग भारतीय जनता पार्टी के पास गए थे। बीजेपी को डर सता रहा है कि सत्ता के लोभी पार्टी के छोड़कर भाग न जाएं, इसलिए उन्हें रुकाए रखने के लिए ChandrakantPatil जी हों, चाहे अध्यक्ष महोदय, चाहे पूर्व मुख्यमंत्री हों, लगातार बयान दे रहे हैं कि हमारी ही सरकार बनेगी। लेकिन ये समझना पड़ेगा कि 145 विधायक बिना कोई सरकार नहीं बन सकती और वो भूल जाएं ये गोवा और कर्नाटक नहीं, ये Maharashtra. Maharashtra में पूरी तरह से प्रशासन ठप हो गया है। राष्ट्रपति शासन लगने के बाद दस हज़ार करोड़ रुपए की किसानों को मदद का ऐलान किया गया। किसानों का पंचनामा नहीं हो रहा है, बीमा कंपनियां मनमानी काम कर रही हैं, मदद पहुंचाई नहीं जा रही है। मंत्रालय में मुख्यमंत्री सहायता निधि से जो मरीजों को मदद देनी है वो कामकाज पूरी तरह से बंद है। तो प्रशासन ठप हो गया है। साढ़े चार बजे का समय दिया गया है। तीनों दल के लोग नेता राज्यपाल महोदय से मिलेंगे, प्रशासन को चुस्त दुरुस्त किया जाए, किसानों को मदद दी जाए। Maharashtra की जनता असहाय महसूस करने लगी है। राज्यपाल की जिम्मेदारी बनती है कि प्रशासन को चुस्त दुरुस्त करे। इन मांगों को लेकर हम राज्यपाल महोदय से मिलेंगे।